हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी। कैसे हैं आप सब दर्शकों? 26 सितंबर से नवरात्रि का आगमन हो गया है। 26 सितंबर से 4 अक्टूबर तक नवरात्रि चलेगी। नवरात्रि के इन 9 दिनों में यदि आपको भी यह संकेत मिलते हैं तो समझिए कि आपकी किस्मत चमकने वाली है और माँ लक्ष्मी आपके घर में आने वाली है। Diwali तक आपको कोई ना कोई बड़ी खुशखबरी अवश्य ही मिल जाएगी। जी हाँ, चींटियाँ चींटियाँ एक अमूल्य चीज़ें हैं। चींटियाँ बहुत से जगहों पर पाई जाती है, जैसे कि हमारे घर में और कहीं भी हमें दिख जाती हैं, लेकिन उनका कुछ संकेत भी होता है। चींटियाँ अनावश्यक रूप से कहीं नहीं जाती हैं। आपने देखा होगा कि चींटियाँ दो कलर में होती हैं, एक काली वाली और एक लाल वाली। वास्तुशास्त्र में काली चींटी को बहुत ही शुभ माना जाता है, वहीं लाल चींटी को अशुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि काली चींटियां हमारे लिए शुभ संकेत लेकर आती हैं। यदि आपके घर में भी नवरात्रि में यह हो रहा है तो आप इसे समझ लीजिए। क्या होता है, काली चींटियां यदि दीवार पर ऊपर चढ़ती हुई आपको दिखाई देती हैं अपने घर में, तो इससे आपकी तरक्की के चांसेस बढ़ जाती हैं। दूसरा, यदि नीचे आती दिखाई देती हैं तो आपके घर में कोई खर्च हो सकता है। ऐसे ही यदि चींटियां गोल घेरा बनाकर बैठी हैं तो समझ लीजिए कि माँ लक्ष्मी आपके घर में वास कर चुकी हैं, आपके घर को धन धान से परिपूर्ण कर देंगी। वहीं यदि काली चींटियां उत्तर दिशा से आती हुई दिखाई दे तो यह बहुत ही शुभ संकेत होता है। वहीं अगर दक्षिण दिशा की ओर जाती हुई दिखाई दे तो धन खर्च हो सकता है। पश्चिम से आती हुई यदि दिखाई देती हैं तो यह आपके यात्रा के योग बन सकते हैं। पूर्व दिशा से यदि काली चींटियां आती दिखाई दे तो आपके घर में कोई खुशखबरी या सकारात्मक चीज़ों का वास होने वाला है। दोस्तों, यदि आपके घर में काली चींटियां निकलती है, जैसे कि चावल में यदि थोड़ा सा चावल गिर जाए या कोई अनाज गिर जाए, अचानक से बहुत सारी काली चींटियां आ जाती है तो यह बहुत ही शुभ संकेत होता है। वैसे ही यदि आपके घर में लाल चींटियां हैं, बहुत सारी लाल चींटियां निकलती है तो यह अनावश्यक रूप से धन खर्च होने के संकेत देती है और माँ लक्ष्मी का आपके घर से जाने का संकेत देती है। ऐसे ही काली चींटियां यदि आपके घर में भगवान वाले स्थान।